Hello dear students, good morning. I am Janvi Ram Kabir, your EVS teacher. So students, EVS में इसके पहले हमने एक टॉपिक सीखा था, याद है आपको? दिस इज मी वाला, जिसमें हमारे नेम के बारे में, फिर बेस्ट फ्रेंड के बारे में, फिर हमारी फेवरेट गेम के बारे में, वो सभी बारे में हमने बात की थी, राइट? तो आज हम उसके बाद वाला टॉपिक सीखेंगे। So first of all students, आपको सनशाइन की बुक निकालनी है, ये वाली, और ओपन करना है पेज नंबर 35, जिसमें है My Family. मतलब कि अभी हम ये वाले टॉपिक में हमारी फैमिली के बारे में बात करेंगे। ओके, सो स्टूडेंट्स, चलो हम स्टार्ट करते हैं one by one. So students देखो, आपको फर्स्ट क्या करना है, paste your family picture here. मतलब कि आपको क्या करना है, आपका एक फैमिली पिक्चर है जो आपको वहां पे चिपकाना है। मतलब कि आपकी बुक में देखो, यहाँ पे आपको बॉक्स दिया है, यहाँ पे आपको आपका फैमिली पिक्चर चिपकाना है। ओके, और फिर यहाँ पे नीचे थोड़े से क्वेश्चन आंसर्स दिए हैं, तो चलो वो करते हैं अभी हम। तो यहाँ पे देखो, फर्स्ट क्वेश्चन आपका क्या है, what is your mother name. मतलब कि आपको अपनी मदर का नेम बताना है। तो आप कैसे बताओगे, माय मदर नेम इज, फिर जो भी नेम है वो आपको बोलना है। ओके, चलो, तो यहाँ पे आपको मदर का नेम बताना है। ओके, फर्स्ट क्वेश्चन में। नाउ अभी हम सेकंड क्वेश्चन देखेंगे स्टूडेंट्स। तो सेकंड क्वेश्चन है what is your father's name. मतलब कि यहाँ पे आपको अपने फादर का नेम बताना है। बट कैसे बताओगे, आपको डायरेक्ट नेम नहीं बोलना है, आपको पूरा सेंटेंस बोलना है। My father name is dash, मतलब कि आपके जो भी फादर का नेम है आप बोल सकते हो वहां पे। ओके, नाउ अभी हम थर्ड क्वेश्चन करेंगे, what is your brother's pet name. मतलब कि ब्रदर का पेट नेम बताना है। मतलब कि आपके ब्रदर का नेम कोई भी हो, बट आप उसको प्यार से कौन से नाम से बुलाते हैं वो आपको बोलना, बोलना है। जैसे कि भोलू, गोलू, ऐसे नेम्स होते हैं ना, उसको हम पेट नेम बोलते हैं। ओके, उसके बाद वाला क्वेश्चन है what is your sister's pet name. मतलब कि हमने ब्रदर के पेट नेम के बारे में बोला, अभी हम सिस्टर के पेट नेम के बारे में बोलेंगे, बट आपको पूरा आंसर करना है। My sister pet name is, फिर आप जो भी नेम से बुलाते हो आपको सिस्टर को, जैसे हम दीदी, भाई ऐसे बुलाते हैं ना, वैसे भी आप बोल सकते हो, वो भी उसका पेट नेम ही हुआ, राइट। चलो नाउ लास्ट क्वेश्चन अभी हम देखेंगे, What do you call your grandfather and grandmother? मतलब कि आप अपने ग्रैंडफादर को और ग्रैंडमदर को क्या कह के बुलाते हो? दादा दादी बुलाते हो, राइट? तो आपको ये आंसर करना है कि आप दादा दादी बुलाते हो उसको। Okay students, so now last time हमने हमारे बारे में बात की थी और ये बार हमने हमारी फैमिली के बारे में बात की। तो ये पूरे क्वेश्चन आपको अच्छे से लर्न कर लेने हैं। Okay, so thank you.